हलो दोस्तों नमस्कार अगर आप न्यू फॉक्सवेगन पोलो का इंतजार कर रहे हैं तो आपके लिए बुरी ख़बर है फॉक्सवेगन ने खुज ये कनफर्म कर दिया है कि कंपनी का प्लैन पोलो को फिलहाल इंडिया में लॉंच करने का नहीं है एक यूजर ने न्यू पोलो के लॉंच के बारे में कंपनी से पुछा था इसके बाद फॉक्सवेगन इंडिया ने न्यू पोलो के बारे में ये रिप्लाई किया था reply में company ने सब कहा है कि new polo को इंडिया में launch करने का plan फिलहाल नहीं है फिलहाल Volkswagen इंडिया में new वर्टस sedan को launch करने का plan कर रही है इस car को Volkswagen 8 March को reveal करेगी Volkswagen वर्टस का front new polo से काफी मिसाजुद्दा है वर्टस को आप polo का sedan version बोल सकते हैं 8 मार्च को इस कार का वर्ल्ड प्रेमियर होगा 8 मार्च से पहले यही कन्फर्म हो चुका है कि फॉक्स वेगन पोलो और वेंटो को इंडिया में डिसकंटिन्यू करेगी ओल्ड के बजाए अब फॉक्स वेगन सिर्फ अपनी न्यू कार्स पे फोकस करेगी आने वाले समय में इन दो कारों को डिसकंटिन्यू करने को लेकर हमें ओफिसियल एस्टेटमेंट देखने को मिलेंगे फिल्हाल बहुत सारे कश्मर्स ऐसे हैं जो की न्यू पोलो के इंडिया में लॉंच होने का इंतजार कर रहे हैं अभी के लिए फोक्स वेगन के पास न्यू पोलो को लेकर कोई प्लैन नहीं है तो न्यू फोक्स वेगन पोलो आपको कैसी लगती है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके बाद ऐसे ही आटो अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जरे करें झाल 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 झाल